नमस्कार, स्वागत है आपका भक्ती टॉप टेन में, मैं हूँ योगिता सींग। आईए करते हैं शुरुवात धर्म और आध्यात में जगत से जुड़ी दस बड़ी ख़बरों के साथ। कल से बैतूल मथ्यप्रदेश में शुरू होगी श्री राम कथा। 12 दिसंबर तक चलने वाली इस कथा में परम पूझ श्री अतुल रामायनी जी महराज अपनी वानी में प्रभू श्री राम की लीलाओं का करेंगे वर्णन। पंधरपूर महराष्ट्र में होगा भागवत कथा का आयोजन। 14 दिसंबर तक चलने वाली इस कथा में परम शद्धै कैलाश चंद जोशी जी महराज अपने प्रवचनों के माथ्यम से लोगों को देंगे धरमनिष्ट बनने की प्रेणना। हैद्राबाद तिलंगाना में 8 दिसंबर से आयोजित होगी श्रीमत भागवत कथा। 15 दिसंबर तक चलने वाली इस कथा में पूजिया साधवी पद्म हस्ता भारती जी अपनी भावपून वानी में श्रोताओं में भक्ती की अलग जगाने का करेंगी प्रयास। परमपूजी डॉक्टर श्याम सुंदर पराशर जी महराज 13 दिसंबर से अयोध्या में सुनाएंगी श्रीमत भागवत कथा। परमशद्य बालव्यास निदिन देवजी महराज अकोला महराष्ट्र में 17 दिसंबर से सुनाएंगे श्रीमत भागवत कथा। 23 दिसंबर तक चलने वाली इस कथा में अपनी दिव्यवानी में लोगों को दिखाएंगे धर्म और मोक्ष का मार्ग। योग और आयरुवेद की प्रवर्तक परमपूज स्वामी रामदेव जी के विभिनकारे कलापों और शिवरों का प्रसारन देखे हर रात 9 बजे सिर्फ संसकार पर। आयरुवेद से जुड़ी रोचक बातें और जड़ी बूटियों द्वारा रोगों से छुटकारा पाने के सरल और आसान उपाय जानिये श्रधे आचारेबाल कृष्ण जी के आसान नुस्खों में प्रतिदिन संसकार और सत्संग पर। आज के लिए बस इतना ही कल फिर लोटेंगे लेकर धर्म और आध्यात्म जगत की दस बड़ी खब्वें तब तक के लिए नमस्कार